हेलो दोस्तों, मैं हूं ऋषिकेश और आप देख रहे हैं Sports Kop. और आज इस video में मैं आपसे बात करने वाला हूं ILT20 के मुकाबले की, जो कि खेला जाएगा Dubai Capitals versus Desert Vipers के बीच में Dubai के Dubai International Stadium के अंदर 1 February को रात के 8 बजे से। और इस मुकाबले का लाइव टेलीकास्ट होने वाला है Zee Network पर। अगर मैं आपसे बात करता हूं पिच रिपोर्ट के बारे में, तो Dubai का जो मैदान है ना, बल्लेबाजी करने के लिए काफी ज्यादा अच्छा है, ये बात हम सभी को पता है। बॉल काफी अच्छे से बैट के ऊपर आती है और ड्यू फैक्टर बीच में आएगा, इस वजह से जो भी टीम टॉस जीतेगी ना, पहले गेंदबाजी करना चाहेगी इस मुकाबले के अंदर। सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूं Dubai Capitals के बारे में। तो Dubai Capitals ने अपनी शुरुआत तो काफी शानदार करी थी, लेकिन अभी तक ये लोग केवल अपने 5 में से 2 मुकाबले जीत पाए हैं, यानी जो बचे हुए मुकाबले हैं Dubai के लिए वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। मैं काफी बार बता चुका हूं कि इस टीम की जो बल्लेबाजी है वो मुझे काफी कमाल की लगती है, पर ना वो हमको फॉर्म दिख नहीं रहा मैदान के ऊपर। डेविड वार्नर के बल्ले से ना अब तक वो बड़ी पारी आई नहीं जो हम उनसे उम्मीद करते हैं। वार्नर को इस मुकाबले में अच्छा करना पड़ेगा, फिर वो टी ट्वेंटी खेलने ऑस्ट्रेलिया चले जाएंगे, उससे पहले उनको अच्छा करने की जरूरत है। और रहमानुल्लाह गुरबाज से भी टीम उम्मीद करेगी वो बड़ी पारी खेलेंगे इस मुकाबले के अंदर। वो टी ट्वेंटी के स्पेशलिस्ट है, देखने वाली बात होगी इस मुकाबले में वो क्या करके दिखाएंगे। सिकंदर रजा ने मुझे काफी इंप्रेस किया, एक दो अच्छी पारी आई है रजा के बल्ले से, उनके ऊपर निगाहें होने वाली है। साथ ही में सैम बिलिंग्स जो है वो बिग बैश लीग के अंदर भी अच्छा खेले थे। अब देखने वाली बात होगी इस मुकाबले के अंदर बिलिंग्स क्या, क्या कर पाएंगे बल्लेबाजी से। और फिर एंड के अंदर इस टीम के पास रोमन पावल का भी ऑप्शन है। रोमन पावल एक और ऐसे बल्लेबाज जो कि अकेले दम पे मुकाबले पलट सकते हैं। तो बल्लेबाजी में आप देख रहे हो बहुत बड़े बड़े नाम है इस टीम के अंदर। उम्मीद करता हूं इस मुकाबले में लोग अच्छा करेंगे, पर सामने जो गेंदबाजी है ना वो भी काफी स्ट्रांग होने वाली है। गेंदबाजी में ये टीम मुझे उतनी स्ट्रांग नहीं लगती, मतलब दुष्मंता चमीरा है इस टीम के अंदर, उन्होंने विकेट निकाले, फिर एक बार उनके कंधों के ऊपर काफी सारी जिम्मेदारी होने वाली है। लेकिन जेसन होल्डर को भी ना जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी, बहुत ही एक्सपीरियंस्ड ऑलराउंडर हैं, बहुत टाइम से खेल रहे हैं, उनको अच्छा करना पड़ेगा इस मुकाबले में। और स्पिन की गेंदबाजी करने वाले रोलफ वैन डर मर्व, वो भी काफी एक्सपीरियंस्ड है, तो गेंदबाजी में एक्सपीरियंस दिखता है, पर टी ट्वेंटी फॉर्मेट का ना एक्स फैक्टर मेरे को दिखाई नहीं देता। इस टीम की स्ट्रेंथ इसकी बल्लेबाजी है, इनको अच्छा करना पड़ेगा इस मुकाबले के अंदर। अब मैं आपसे बात करता हूं Desert Vipers के बारे में। तो Desert Vipers से भी मैं काफी सरप्राइज्ड हूं कि इस टीम ने केवल अपने 5 में से 2 ही मुकाबले जीते हैं। Desert Vipers भी बहुत ही अच्छी टीम है, लेकिन सबसे बढ़िया बात बताऊं क्या है, टीम ने पिछले मुकाबले में एमआई एमिरेट्स को हराया जो कि टूर्नामेंट की बेस्ट टीम है, तो उसे जो कॉन्फिडेंस है ना वो काफी हाई गया होगा इस टीम का। ये टीम मुझे कहीं कमजोर नहीं लगती, चाहे बल्लेबाजी हो चाहे गेंदबाजी हो। शाहीन अफरीदी ने पिछले मुकाबले में बल्लेबाजी भी काफी अच्छी करी, शाहीन अफरीदी का फॉर्म काफी तगड़ा है, कंटिन्यू करना चाहेंगे। मोहम्मद आमिर की गेंदबाजी भी काफी अच्छी है, पिछले मुकाबले के अंदर भी वो मुझे काफी शानदार फॉर्म में लगे, कंटिन्यू करना चाहेंगे। फिर टिमल मिल्स भी लेफ्ट आर्म पेसर है, ल्यूक वुड भी लेफ्ट आर्म पेसर है, तो चार चार लेफ्ट आर्म पेसर से इस टीम के पास में। वनिंदु हसरंगा के रूप में कमाल का लेग स्पिनर जो कि बहुत अच्छा विकेट टेकर भी है, हसरंगा अपने दम पे मुकाबले चेंज कर सकते हैं और उनको सपोर्ट करने के लिए शदाब खान भी हैं। शदाब खान भी बहुत अच्छे विकेट टेकर, वो भी अच्छी बल्लेबाजी भी करते हैं। तो Hasaranga international allrounder, Shadab Khan international allrounders, गेंदबाजी इतनी अच्छी है लेफ्ट आर्म पेसर्स, तो स्पिनर्स भी अच्छे, तेज गेंदबाज भी अच्छे हैं। बाकी बल्लेबाजी में आजम खान ने काफी अच्छा किया है इस टीम के लिए, फिर एक बार इस मुकाबले में आजम खान अच्छा करना चाहेंगे। एलेक्स हेल्स के बल्ले से भी काफी अच्छी हाफ सेंचुरी आ चुकी है, एक वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, नंबर तीन पे खेल रहे हैं इस टीम के लिए। और कॉलिन मनरो कप्तान है इस टीम के, जो कि बिग बैश लीग में कितना अच्छा करके आए थे ब्रिस्बेन की, वहां वहां पे ब्रिस्बेन के भी कप्तान थे। और एक और प्लेयर है शरफिन रदरफोर्ड इस टीम के पास, जो कि लोअर ऑर्डर के अंदर लंबे लंबे छक्के मार सकता है। तो आप इस टीम को चेकआउट करो, बल्लेबाज भी अच्छे हैं, गेंदबाज भी अच्छे हैं, ये लोग कमाल कर सकते हैं। कमेंट करके बताएं मुकाबला कौन सी टीम जीतेगी। देखो मेरे हिसाब से इस मुकाबले में पलटा भारी रहेगा Desert Vipers की टीम का। उम्मीद कर रहा हूं video आपको अच्छी लगी होगी, लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को इस तरह वीडियोस देखने के लिए। मुलाकात होगी आपसे अगले video के अंदर, और याद रखिएगा Sports नहीं तो कुछ नहीं।